केरल के रहने वाले इंजियन कैथोलिक पादरी ने भारत सरकार और पोप फ्रांसिस से रिहाई की गुहार लगाई है फादर टॉम उजुननेल को मार्च में यमन में इसलामिक स्टेट ने अगवा कर लिया था अगवा पादरी का इन दिनों एक वीजियो मैसेच वायरल हो रहा है जिसमें उन्होंने कहा कि अगर मैं यूरूपी अपादरी होता तो मेरे मामले को ज्यादा गंभीरता से लिया जाता मैं भारत से हूँ शायद इसलिए मेरी कोई एहमियत नहीं है क्रिसमस के एक दिन बाद जारी किये गए इस वीजियो संदेश में फादर चौम पे हद घबराए हुए नज़र आ रहे है इसके साथ ही वीजियो में पादरी ने ये भी कहा कि पोप फ्रांसिस एक पिता की तरहा मेरे जीवन की रक्षा करे मैं हताश हूँ और मेरा स्वास्थे गिर रहा है वही वीजियो सामने आने के बाद भारत सरकार ने कहा है कि फादर की रिहाई को लेकर वह है यमन अथोरिटीज और सौधी अरब से लगादार संपर्क में है आपको बताते कि पादरी का ये वीजियो केरल के न्यूस चैनलों पर क्रिस्मस के एक दिन बाद चारी किया गया इस वीजियो को यूट्यूब और फेस्बुक पर भी अपलोट किया गया है हलाकि वीजियो की सत्यता कि कोई सबूत नहीं मिले हैं और ना ही ये पता चल सका है कि इसे कहां शूट किया गया तो 9 महीरे पहले फादर टॉम को इसलामिक स्ट्रेट ने अगवा किया था और अभी तक वह है उनकी कैद में है अब देखना होगा कि फादर की रिहाई के लिए भारत सरकार क्या कदम उठाती है देखते रही डी बिलाइव